The street. मैं हूं सीए सुदर्शन भंडारी और आज हम बात करने वाले हैं सिंटेक्स के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सिंटेक्स में एग्जैक्टली क्या हुआ है और क्यों हुआ है, और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि क्या ये लीगल है या नहीं है, और जो शेयर होल्डर्स फंस गए हैं इस पूरे फिएस्को के अंदर उन्हें क्या करना चाहिए, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। And just for an information, ये लगभग हमारा फिफ्टियथ वीडियो होगा to cover all these kind of penny stocks जो कि या तो DELIST होने वाले या फिर बेसिकली ज़ीरो होने वाली है, ठीक है। इससे पहले हम लोग ने जेट एयरवेज़ के टाइम पे भी वीडियो बनाया था जहाँ पे बहुत सारी कंपनीज़ की बात करी थी, जिसमें से सिंटेक्स एक कंपनी थी कि जो हमने बोला था कि ये DELIST होने वाली है, इससे एग्जिट हो जाओ, ठीक है। And this is our Telegram channel जहाँ पे हम लोग रेगुलरली अपडेट करते रहते हैं। हम लोग हर हफ्ते इस तरह के गार्बेज स्टॉक्स की लिस्ट निकालते हैं जो बिल्कुल कचरा स्टॉक्स होते हैं ना, जिनसे अपने को दूर रहना चाहिए, वो यहाँ पे हम लोग अपडेट करते रहते हैं। सो जस्ट एन एग्जांपल, ये अपडेटेड जो गार्बेज लिस्ट था सिंटेक्स के बारे में हम लोग ने डाल दिया था। अगर आप देखोगे तो अपडेटेड गार्बेज जो लिस्ट आई थी, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, हम लोग ने ट्वेल्थ जैन के इस बारे में यहाँ पे आसपास ही यहाँ पे SINTEX इंडस्ट्रीज़ के आसपास के लिए पोस्ट कर दिया था। अब यहाँ पे एग्जैक्टली हुआ क्या है, why this has all happened और यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, पूरा सिनेरियो समझ लेते हैं। देखो, मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे जो सिंटेक्स का है उसके हिसाब से बताता हूँ। देखो यहाँ पे कितनी डेट है सिंटेक्स की, सात हज़ार पाँच सौ करोड़ की, ठीक है। एकदम सिंपल सी कहानी, सात हज़ार पाँच सौ करोड़ की डेट है। अभी जो रिलायंस ने नई बिड की है वो कितने रुपए की है, छत्तीस सौ करोड़ के आसपास की है, ठीक है। तो अब लेंडर्स को पैसा पूरा नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो शेयर होल्डर्स को भी पूरा नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे एंट्री क्या हो रही है, बुक्स में किस तरीके से हो रहा है, देखो यहाँ पे लेंडर्स को पूरा पैसा नहीं मिल रहा, ठीक है। सबसे पहले पैसा कंपनी में किसको मिलता है, अगर आता है तो लेंडर्स को मिलता है, ठीक है। तो कंपनी में अब यहाँ पे वैल्यू छत्तीस सौ करोड़ जो है ये पूरी की पूरी कंपनी की है, ठीक है। अब ये छत्तीस सौ करोड़ से बेसिकली ये लोग क्या खरीद रहे हैं इसके बारे में भी डिटेल आई थी कि कितना परसेंट स्टेक होगा, तो इनका लगभग eighty, eighty to ninety percent, eighty five percent to ninety percent stake होगा, और बाकी जो रिमेनिंग स्टेक है वो किसका होगा, वो लेंडर्स का होगा, बैंक्स का, ठीक है। एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स का क्या होगा, कुछ नहीं होगा, वो ज़ीरो हो जाएंगे या फिर DELIST हो जाएगा। नहीं नहीं सर, आप ऐसे कैसे बोल सकते हो DELIST हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये तो मल्टी बैगर है, ठीक है, पेनी स्टॉक मल्टी बैगर है, इसका तो बुक वैल्यू भी पच्चीस रुपये पे, आठ रुपये पे ट्रेड होता है। प्लीज़ अंडरस्टैंड वन थिंग कि यहाँ पे जो बुक्स में वैल्यू है, ठीक है, ये बुक्स एक तो पहली बात तो ये ढंग से ऑडिटेड नहीं होती है, ना ही इनकी अकाउंटिंग प्रॉपर होती है। जब भी कंपनी आईबीसी में चली जाती है, we never know कि कंपनी की जितनी एसेट्स दिख रही है वो उतनी प्रॉपर है भी या नहीं है, ठीक है। तो there would be, there could be the chances कि यहाँ पे सिंटेक्स की यहाँ पे बेसिकली बुक्स ही सही नहीं हो, ठीक है। तो जो छत्तीस सौ करोड़ या फिर अभी, अभी अगर आप बोरिंग्स भी देखोगे ना, मैं आपको बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ। रिलायंस ने कितनी, जो आरपी है रेजोल्यूशन प्रोफेशनल ने सात हज़ार पाँच सौ करोड़ की डेट को एक्सेप्ट किया, एक्सेप्ट किया था। यहाँ पे कंपनी की बुक्स में कितनी बोरोइंग दिख रही है, छः हज़ार छः सौ करोड़, ठीक है। और अगर अपन देखें तो टोटल लाइबिलिटीज़ यहाँ पे, हाँ छः हज़ार छः सौ करोड़ की टोटल लाइबिलिटीज़ दिख रही है। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे बुक्स में उन्होंने लाइबिलिटी ही कम अकाउंट कर रखी है। तो ऑब्वियसली you can not यहाँ पे rely on the books and their book value, ठीक है, ये बिल्कुल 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 गलत है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है कि इस तरह की कंपनीज़ को आइडेंटिफाई कैसे किया जाता है, बिकॉज हमने है ना, आ, मैं आपको हर बार एक ही चीज़ बोलता हूँ, avoid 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 these kind of company, IBC companies. अब बेसिकली इसमें क्या है, कोई भी कंपनी, मैं आपको वापस बोल रहा हूँ, एक सिंपल सी लाइन याद रख लो, कोई भी company debt restructuring, IBC, NCLT में अगर आईबीसी की रिजोल्यूशन, इंसॉल्वेंसी की प्रोफेशनल की यहाँ पे एप्लीकेशन चली जाती है, ठीक है, ये दो तीन शब्द आप समझ लो। एक तो इंसॉल्वेंसी हो गया अपना, ठीक है, इंसॉल्वेंसी में एप्लीकेशन फाइल कर दी, ठीक है, या फिर आप समझ लो डेट रिस्ट्रक्चरिंग हो रहा है, या फिर आप ये समझ लो कि कहीं पे ऐसा लिखा हुआ आ रहा है इक्विटी डाइल्यूशन होगा, ठीक है, या फिर कहीं पे ऐसा लिखा हुआ आ रहा है कि बेसिकली हम लोग ने लिक्विडेशन के लिए फाइल कर दिया है, ठीक है। तो ये सारी टर्म्स से आपको दूर रहना है। ये सारी जो कंपनीज है, मैं आपको एक एक कंपनी का, आपको कभी भी गूगल करोगे ना, ये जितनी भी कंपनीज है, हम लोग ने जो अपडेटेड गार्बेज लिस्ट थी, Jet Airways, RCom, Reliance Capital, Reliance Home Finance, Future Group, S R E I Infra, ठीक है, ये जितनी भी कंपनीज है ना, ये सारी की सारी में यही प्रॉब्लम है। घूम फिर के इनके साथ भी वही होने वाला है जो यहाँ पे अभी इसके साथ हो रहा है, ठीक है। अच्छा, अभी आप क्या, क्या बोल रहे हैं कि एच डी आई एल भी एक अभी रिसेंट में आया था, ठीक है। अभी इसमें क्या हुआ था, क्या न्यूज़ आई थी, देखो लोग बाग ट्रैप कैसे होते हैं, Adani will buy H D I L, ठीक है, और लोग बाग एच डी I L का शेयर खरीदेंगे, ठीक है, और वो ट्रैप हो जाएंगे। बट they don't know कि अडानी जब यहाँ पे खरीदेगा ना तो पूरा हंड्रेड परसेंट स्टेक लेके जाएगा। क्यों? क्योंकि एग्जिस्टिंग इक्विटी का कोई वैल्यू ही नहीं है, ठीक है। अगर अडानी पैसे, देखो क्या हो रहा है कि अडानी या फिर मुकेश अंबानी जैसे अभी छत्तीस सौ करोड़ रुपए लेके आ रहे हैं सिंटेक्स के लिए, वो बोलेंगे हमको 85% स्टेक चाहिए, ठीक है। लेंडर्स बोल रहे हैं हमारा इतना पैसा पड़ा हुआ है, हमें 15% स्टेक चाहिए, ठीक है। तो अब बुक्स में यहाँ पे और किसी को वैल्यू देने के लिए बचा ही नहीं ना। तो एग्जिस्टिंग जो आज जो शेयर होल्डर्स हैं, सौ परसेंट के जो शेयर होल्डर हैं, उनकी तो वर्थ ही नहीं है, क्योंकि लेंडर्स का ही पैसा कंपनी ने नहीं चुकाया, तो अब इक्विटी शेयर होल्डर्स को कभी पैसा नहीं मिलेगा। That is the basic concept. तो वो जो सौ percent share holder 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 होते हैं, या तो उनकी वैल्यू को ज़ीरो कर दिया जाता है, या वन परसेंट पे लाके खड़े कर दिया जाता है, या फिर DELIST वगैरह कर दिया जाता है। इस केस में क्या हो रहा है, सिंटेक्स केस में क्या हो रहा है, तो कंपनी ने जो डिसाइड किया है उसके हिसाब से मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम लोग ने डाला था, तो यहाँ पे कंपनी ने साफ साफ लिख दिया है कि ये एग्जिस्टिंग जो इक्विटी है उसको basically reduce to zero and company will be delisted, just same as D H F L. बिल्कुल बिल्कुल सेम है। मैं हज़ार बार बोल चुका हूँ, बार बार बोल रहा हूँ, इस तरह की कंपनी से दूर रहो। आज भी बहुत सारी कंपनीज हैं जिनमें यही सिचुएशन है, बट उसमें अपर सर्किट लगेगा। जेट एयरवेज का एग्जाम्पल दे देता हूँ, वहाँ पे जो, जो भी शेयर होल्डर्स है, सौ शेयर जिसके पास भी है ना वो एक कन्वर्ट हो जाएगा और बाकी नाइन्टी नाइन गायब हो जाएंगे। मैं आपको बोल रहा हूँ ये अगले तीन से चार महीने में होने वाला है, ठीक है। नहीं पता है तो वापस जेट एयरवेज का वीडियो देख लो, एकदम प्रूफ के साथ ही बात कर रहा हूँ, because I know कि यहाँ पे जो पेनी स्टॉक्स में जब भी इन्वेस्ट कर, आदमी इन्वेस्ट करता है तो उसको बहुत ज़्यादा लगाव होता है, उसको लगता है कि वो प्रमोटर से ज़्यादा जानता है और लोगों से ज़्यादा जानता है और वो ही मल्टी बैगर वेल्थ क्रिएट करके देगा। Avoid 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 these kind of companies. इसके अलावा क्या इंपॉर्टेंट है, इस तरह की कंपनीज़ को कैसे और फाइंड आउट किया जा सकता है, ठीक है। तो एक वेबसाइट है, तो बेसिकली ये एक वेबसाइट है finsight dot A I search. ये क्या करता है बेसिकली आपके जितने भी फाइलिंग्स आती है ना, कॉर्पोरेट फाइलिंग्स, उसमें से आपको देख के बता देगा कि कहाँ कहाँ पे इस तरह की क्या क्या चीज़ें, आप कुछ भी सर्च कर सकते हैं। कैपेसिटी एक्सपेंशन सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। मैंने क्या किया, आपको मेरे को अभी लिस्ट देनी है ना कि वापस और कौन कौन से स्टॉक्स है जो बेसिकली है ना इस तरह के कांड होने वाला है जहाँ पे, तो ताकि आपका पैसा बचे। देखिए the whole objective of this video is to save your capital, ठीक है। तो मैंने क्या सर्च किया, यहाँ पे आईबीसी सर्च किया, ठीक है। आईबीसी मैंने सर्च किया, ठीक है। आईबीसी यानी इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड, ठीक है। जो भी अपने दिवालिया घोषित हो जाती है ना कंपनियाँ, वो आईबीसी के अंदर जाती है। आजकल ये आईबीसी चल रहा है, ठीक है। अभी ये कोटक महिंद्रा बैंक ने भी इसके बारे में बात करी है और एच डी एक्सिस बैंक ने करी है, ठीक है। अपन यहाँ पे बेसिकली बैंक्स को हटाते, यहाँ पे क्लियर ऑल करते और इसके बाद देखते और कौन कौन सी कंपनीज है और फिर वापस सर्च करते, ठीक है। तो अब बहुत सारी कंपनीज़ की लिस्ट आ गई है, ठीक है। Viaan industry, Shriram news print, Inflame, M P L plastics, Chennai ferrous, J P Infratech. चलो जेपी इंफ्राटेक देख लेते हैं, सबका फेवरेट स्टॉक है। जेपी इंफ्राटेक ने अभी क्या बोला है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कंपनी ने यहाँ पे बताया है कि यहाँ पे आईबीसी के अंदर मोरेटोरियम पीरियड चल रहा है, आईबीसी के अंदर चला गया है, ठीक है। ये दो हज़ार पंद्रह मार्च दो हज़ार बाईस का फाइलिंग है, ठीक है। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बेसिकली कंपनी ने लिखा है application filed by resolution professional at NCLT, जो बेसिकली अभी वो होने वाला है ना सिंटेक्स में जो अब होने वाला है वो इनने 25 नवंबर 2021 में किया था, ठीक है। तो अब आप पूरी ये जानकारी से आप ये समझ गए होंगे कि ये कंपनी भी आईबीसी में, the whole objective is to find this kind of company जो आईबीसी के अंदर है, ठीक है। जेपी इंफ्राटेक हो गया। फिर यहाँ पे अपन एक्शन कंस्ट्रक्शन नहीं है, ठीक है, दैट इज़ डिफरेंट थिंग, ये उनका एक बिजनेस का पार्ट है, आईबीसी एक उनका बिजनेस है। फिर गलाडा पावर टेलीकम्युनिकेशन है, Reliance capital, Kesar terminals infrastructure, Ram Swaroop industries, ठीक है। टाटा पावर का तो बेसिकली उन्होंने कोई कंपनी खरीदा है इसलिए डाला है। और फिर यहाँ पे अगर अपन देखें सत्रह प्रॉपर्टीज़ है, सिंटेक्स इंडस्ट्रीज़ आपका नाम आ गया, गैमन इंफ्रास्ट्रक्चर। देखिए यहाँ पे क्या है, मैंने आईबीसी सर्च किया, हो सकता है आईबीसी कुछ और भी चीज़ हो, just I am trying to say कि आप किस तरीके से सर्च कर सकते हो और किस तरीके से निकाल सकते हो। और दूसरा मैं आपको बोल रहा हूँ, कोई भी कंपनी यहाँ पे आप जैसे मैंने क्या लिखा है N C L T filed insolvency, यहाँ पे बहुत सारी कंपनियों के नाम आते रहेंगे, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ए बी जी शिपयार्ड में भी यही सारा चल रहा है, फ, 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 ठीक है। अब यहाँ पे अगर अपन मान लो कि यहाँ पे अगर अपन सर्च करते हैं एक्वायर द कंपनी Under acquire under IBC. यहाँ पे अगर मैं ये सर्च करता हूँ तो क्या आएगा, अगर ये सर्च डाला ऐसा तो अक्वायर्ड अंडर आईबीसी, यहाँ पे मैं न्यूज़ में जाऊँगा, ठीक है, यहाँ पे अभी क्या क्या आएगा, तो अभी बहुत सारी कंपनीज पे न्यूज़ आ जाएगी जो जो कंपनियाँ बेसिकली आईबीसी में हैं और उनको कोई एक्वायर करने वाला है, जैसे रिलायंस कैपिटल का नाम आ गया, ठीक है, इसको अवॉइड करना है। फिर यहाँ पे स्वान एनर्जी और उसका रिलायंस नवल का प्लान आ गया, आ गया है, ठीक है, इसको अवॉइड करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर अपन देखें तो और भी यहाँ पे कंपनी आपको मिल जाएंगी। तो this is the way how to find these kind of companies, ठीक है। डी एच एफ एल वगैरह तो अब सब DELIST हो गया, उसमें कुछ होने नहीं वाला, वेदांता वगैरह भी सब खत्म हो गया है, ठीक है। तो इस तरह की कंपनियों से बिल्कुल बिल्कुल दूर रहिए। अच्छा, ये बिल्कुल लीगल है क्योंकि मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया कि जब शेयर होल्डर्स का ही, ए, लेंडर्स का पैसा नहीं चुकाया जाता तो ऑब्वियसली उसको लिक्विडेट किया जाता है या फिर नए बायर को दिया जाता है। अब वो नया बायर आएगा तो बेसिकली पूरी कंपनी के अंदर पूरा स्टेक लेके जाएगा। क्यों? क्योंकि कंपनी की इतनी वर्थ नहीं है। अभी वो क्या बोलेगा कि अगर आप मेरे को पूरा स्टेक नहीं दोगे तो मैं पैसा कम लाऊंगा। तो रिलायंस बोलेगा छत्तीस सौ करोड़ मेरे को अगर आप, छत्तीस सौ करोड़ में आप मेरे को इतना एटी फाइव परसेंट या जो भी स्टेक है वो नहीं दोगे तो मैं पैसा भी कम दूंगा। अब ये पैसा कम दे के क्या कर लेंगे? ये अगर मान लीजिए कि अगर आपको पाँच परसेंट स्टेक दे देते तो बेसिकली नुकसान किसका हो रहा है? लेंडर्स का। और लेंडर्स का नुकसान नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि लेंडर्स हमेशा ऊपर आते हैं इक्विटी शेयर होल्डर से। That is the very very basic thing, ठीक है। इसमें आप ये तो बिल्कुल मत सोचिए कि बैंक्स हमसे बड़े हैं, उन्हें कुछ प-, हाँ, हाँ, एक रिटेल निवेशक को सेबी के बारे में सोचना चाहिए, ये वो, that is not at all thing, ठीक है। ये सारी चीज़ें ऑलरेडी एक एक चीज़ यहाँ पे है ना न्यूज़ में इतनी बार आता है, इसलिए तो हम लोग ने डाला था। हम लोग ने पूरी की पूरी एक यहाँ पे इंसॉल्वेंसी का एक पूरा थ्रेड ही बना रखा है जिसमें आप चाहे जितनी कंपनियां सर्च कर लो आपको मिल जाएंगी। लगातार हम इस, इस तरीके की कंपनी के बारे में लिख रहे हैं, this is since last one year, ठीक है। और जेट एयरवेज के बारे में भी लिखा है, डी एच एफ एल के बारे में भी लिखा, वेदांता, वीडियोकॉन के बारे में भी लिखा, ठीक है। तो these kind of companies will definitely come and definitely will erode the shareholders wealth. You have to avoid these kind of companies. Major जो कंपनीज है फ्यूचर ग्रुप, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी वापस बोल रहा हूँ, S R E I infra, J P I infra, ये जो कंपनीज है, और रिलायंस कैपिटल, ये ऐसी कंपनीज है जो जिसमें इन, इन, रिटेल निवेशक ही सबसे ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करता है। अगर आप यहाँ पे सिंटेक्स का, आई थिंक मेरे को जितना याद है, इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ही खतरनाक है। So this is the company's excellent share holding pattern, जहाँ पे पब्लिक का पहले 64% स्टेक था 2019 में, आज 95% हो गया। That is called pump and dump, ठीक है। इसमें इन्वेस्टर फूल बन रहा है, जो पैसा लगा रहा है वो फूल बन रहा है, ठीक है। It's like a suicidal. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि, अ, अब आपने तो सब कुछ बता दिया, सब कुछ हो रहा है, ठीक है, कंपनी बर्बाद हो रही है, कितने दिन में बर्बाद हो जाएगी? आज ही DELIST हो जाएगी क्या कंपनी? नहीं, ठीक है। ये पूरे प्रोसेस में लगभग आप मान के चलो 4 से 6 महीने लगते हैं। फॉर एग्जांपल जेट एयरवेज का आई थिंक जो रूलिंग आया था दिसंबर में आया था, नवंबर दिसंबर में, बट अभी तक कुछ हुआ नहीं है, ठीक है। डी एच एफ एल में भी एक डेढ़ साल लग गया था।
अभी यहाँ पे कम से कम चार से छः महीने लगेंगे बिकॉज़ एक तो आपका आईबीसी का आपका वो आने वाला है, जो अभी एनसीएलटी से अप्रूवल आने वाला है, ठीक है। अभी सीसीआई का अप्रूवल आ गया, एनसीएलटी का अप्रूवल आने के बाद वो DELIST कर दिया जाएगा। तो you can say four to six months kind of period लग जाएगा, ठीक है। तो तब तक का आपके पास टाइम है इसको निकालने का। अब निकालना कैसे, क्योंकि शेयर तो अब लोअर सर्किट में ही ट्रेड होगा, बहुत मुश्किल है निकालना, पहली बात तो ये है ना। मैं आपको कोई भी झूठी वो नहीं दूंगा कि आपके शेयर निकल जाएंगे, ऐसा करो वैसा करो, बिल्कुल सिंपल सी बात है, लोअर सर्किट में ही रहने वाला है। अगले दस पंद्रह दिन तक तो शायद आप कर भी नहीं पाओगे, ठीक है। क्या है तरीका, देखो ये जो कंपनी है ये या तो यूसी पे ट्रेड होती है या फिर एलसी पे, तो हो सकता है दस पंद्रह दिन बाद ये बात वापस शांत होगी, लेकिन लोग भूल जाएंगे, ठीक है, और वापस से अपर सर्किट लगे, तब आप अपने स्टॉक निकाल देना। अभी किसी को निकालना है तो दो तरीके हैं जिससे आप ट्राई कर सकते हो। एक तो प्री ओपन होता है, ठीक है, या फिर एक जीटीटी ऑर्डर होता है, वो बहुत सारी ब्रोकर्स ऑफर करते हैं। जीटीटी ऑर्डर कब डालना होता है, जीटीटी ऑर्डर तो आप कभी भी डाल सकते हो, ठीक है, बट इसके अलावा एक होता है एएमओ ऑर्डर। तो प्री ओपन और एएमओ अपना सबसे इंपॉर्टेंट है, कौन सा लेना चाहिए, अप्लाई करना चाहिए, तो बेसिकली प्री ओपन के साथ जाना चाहिए। प्री ओपन में क्या होता है, सुबह नौ बजे से लेके नौ सात तक आप आपका बेसिकली प्री ओपन में ऑर्डर डाल सकते हो, ठीक है। इसमें क्या है इंपॉर्टेंट बात, ए एम ओ में, ए एम ओ में क्या होता है कि आप है ना चार बजे के बाद आपका ऑर्डर डाल सकते हो नेक्स्ट डे के लिए, four P M, after four P M आप नेक्स्ट डे का ऑर्डर अभी डाल सकते हो, ठीक है। तो ये ए एम ओ ऑर्डर ये अपना प्री ओपन हो गया। इंपॉर्टेंट बात क्या है, क्या इसमें ध्यान रखना है, ए एम ओ डालते टाइम और प्री, जब भी प्री ओपन ऑर्डर डालो तो आपको बेसिकली सर्किट कैलकुलेट करना पड़ेगा। एट पॉइंट टू का अभी प्राइस चल रहा है, ठीक है, तो आज चार पाँच परसेंट जो भी नीचे खुल के बंद होगा तो एग्जैक्ट आपका भाव होना चाहिए। मान लीजिए अगर कल आज ये बंद होता है एट पॉइंट जीरो फाइव पे, तो आपका एग्जैक्ट एट पॉइंट जीरो फाइव ही का ही ऑर्डर डालना चाहिए, नहीं तो ऑर्डर रिजेक्ट हो जाएगा। ज़्यादा का डालोगे तो कोई लेगा नहीं, कम का डालोगे तो रिजेक्ट हो जाएगा। तो very very need to calculate this, ये आपको एल सी कैलकुलेट करना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि यहाँ पे उसी एक्सचेंज में ऑर्डर डालना जहाँ पे प्राइस हाई हो, एन एस ई या बी एस ई दोनों में से एक जगह पे प्राइस हाई होगा, वहाँ पे, ए, जहाँ पे प्राइस लो हो वहाँ पे ही ऑर्डर डालना, वहाँ पे बिकने के चांसेस ज़्यादा है, ठीक है। तो ये था पूरा संपूर्ण ज्ञान आईबीसी रिलेटेड कंपनीज पे। पचासवीं बार बोल रहे हैं, understand very very one thing कि capital protection is much more important than capital appreciation. जितनी भी अगर आप कंपनी सोच रहे हैं जो मल्टी बैगर रिटर्न दे देंगी, पेनी स्टॉक्स वगैरह, ठीक है, प्लीज़ दूर रहिए। एक बात हमेशा ध्यान से सोचिए कि अगर कोई कंपनी अपने फिफ्टी टू वीक हाई से फिफ्टी या सेवेंटी परसेंट गिर जाती है और उसके बाद रिकवर नहीं हो पाती है, लेकिन मार्केट रिकवर हो गया, तो अंडरस्टैंड कि कंपनी में कुछ प्रॉब्लम है। फॉर एग्जांपल मैं आपको किस तरीके मूव्स की बात कर रहा हूँ कि मान लीजिए जब बाज़ार गिरता है तो आपकी कंपनी भी गिरती है, वो एक तो और एक तो बहुत ज़्यादा गिरती है, क्यों? क्योंकि आपका तो पेनी स्टॉक है तो ज़्यादा गिरेगा, ठीक है। बट जब बाज़ार रिकवर होता है तो आपका पेनी स्टॉक रिकवर ही नहीं हो रहा, ठीक है। या फिर मान लीजिए जिस स्पीड से आप गिरे थे, पचास परसेंट का जिस स्पीड से फॉल आया था, उस स्पीड से दस परसेंट भी कंपनी ने रिकवर नहीं किया, तो avoid these kind of bottom fishing. Try करो कि वो कंपनी में क्यों ऐसा हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों पे अपने को फोकस करना है and we need to avoid these kind of things. That's my whole advice. Thank you so much. Please please avoid these kind of companies. Bye.